नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे कि पुलिस अधीक्षक कार्यालय एसपी ऑफिस में rti किस प्रकार लगाएंगे तथा हम लोग किसी भी मामले को यदि एसपी के समक्ष किसी न्यायालय द्वारा या किसी वरिष्ठ पदाधिकारी द्वारा स्थानांतरित किया जाता है तो उस संबंध में हम लोग किस प्रकार rti लगाकर उसकी जानकारी ले सकते हैं। चलिए, जो अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने में मुझे भी एक सपोर्ट मिले और आप लोग भी अपने अपने क्षेत्र के भ्रष्ट पदाधिकारियों के खिलाफ rti आसानी से लगा सकें। तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे तथा इसे एक दूसरे को शेयर अवश्य करें। तो चलिए, मैं आप लोगों को दिखा रहा हूं कि rti के माध्यम से सूचना अधिकार अधिनियम 2005 के तहत प्रपत्र को किस प्रकार आप लोग सादे कागज़ पर भी लिखकर सूचना मांग सकते हैं या टाइप भी करा सकते हैं। जिन्हें फॉर्मेट हो वो फॉर्मेट पर भी भरकर ले सकते हैं। मैंने एक निःशक्तता आयुक्त न्यायालय में एक पुलिस अधीक्षक और थाना अध्यक्ष के खिलाफ एक शिकायत बात दायर किया था। आप लोग देखें, यह न्यायालय राज आयुक्त निःशक्तता बिहार से संबंधित न्यायालय में मैंने एक शिकायत बात दायर किया था, जिसमें पुलिस अधीक्षक मधेपुरा और थाना प्रभारी रतवारा आलमनगर मधेपुरा को पार्टी बनाया गया था, जिसमें इन्हें नोटिस कर अपना पक्ष रखने हेतु प्रतिवेदन की मांग की गई थी, लेकिन न तो पुलिस अधीक्षक इसमें अपना प्रतिवेदन दिए न थाना अध्यक्ष। हमारे बिहार में पुलिस ऐसे भ्रष्ट हो गए हैं कि यह न तो किसी वरिष्ठ पदाधिकारी की बात को मानते हैं न किसी न्यायालय को बात को मानते हैं। आप लोग प्रायः पेपर में भी सुने होंगे, अब तो पटना हाई कोर्ट के आदेश पर भी ये लोग ठीक से काम नहीं करते हैं। तो आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ स्पष्ट लिखा गया था, पुलिस अधीक्षक मधेपुरा से अनुरोध है कि सभी संबंधित प्रतिवादी पदाधिकारियों से प्रतिवेदन समेकित करते हुए आप स्वयं अथवा अपने अधिकृत प्रतिनिधि के माध्यम से न्यायालय राज आयुक्त निःशक्तता कार्यालय कक्ष पुराना सचिवालय सिंचाई भवन परिसर पटना इतना के समक्ष दिनांक 11/12/2022 को समय 11 बजे पूर्वाह्न में प्रश्नगत दावे का उत्तर देने हेतु उपस्थित हों।
इस प्रकार का यह नोटिस भेजा गया था। इसी से संबंधित मैंने RTI लगाकर अब जवाब मांगने का प्रयास कर रहा हूं। आप लोग भी इस तरह अगर कोई प्रतिवेदन किसी वरिष्ठ पदाधिकारी को देते हैं या आवेदन देते हैं और उसको SP के संज्ञान में दी जाती है तो SP उस पर क्या कार्रवाई किए हैं इसके बारे में SP से अवश्य RTI लगाकर पूछें। सेवा में लोक सूचना पदाधिकारी, पुलिस अधीक्षक का कार्यालय मधेपुरा, अपने जिला राज्य का भी नाम दे सकते हैं। आवेदक का नाम पता पूरा लिखेंगे। मांगी गई सूचना न्यायालय राज्य आयुक्त निसक्ता बिहार के पत्रांक इतना दिनांक इतना द्वारा पुलिस अधीक्षक मधेपुरा को नोटिस किया गया था। इस संबंध में जानकारी चाहता हूँ। पहला, तत्कालीन पुलिस अधीक्षक का नाम एवं वर्तमान पता एवं पद जिसे उस पर कार्रवाई करनी चाहिए थी। दूसरा, तत्कालीन पुलिस अधीक्षक द्वारा की गई कार्रवाई से संबंधित संचिका की प्रमाणित प्रति दी जाए। तीसरा, दोषी पर की गई कार्रवाई की संपूर्ण जानकारी दी जाए। की गई जांच प्रतिवेदन की प्रमाणित प्रति भी दी जाए। इस प्रकार करके हम उनसे RTI लगाकर जवाब मांग रहे हैं। चौथा, उस पदाधिकारी का नाम वो पदनाम बताया जाए जिसे कार्रवाई करनी थी पर ससमय नियमानुसार कार्रवाई नहीं किया गया। इस कारण दोषी पदाधिकारी पर कहां और किस आधार पर कार्रवाई की जाएगी सो कारण बताया जाए। भेजे गए नोटिस की प्रमाणित प्रति संलग्न है और मैं चूँकि इसमें राशन कार्ड लगा दिया हूं इसलिए यह सूचना मैंने 7(5) RTI act की धारा 7(5) के तहत निःशुल्क देने की बात की है तथा इसे यह भी अवश्य लिख दिया करें RTI आवेदन में। यदि वांछित सूचनाएं आपके कार्यालय और विभाग से संबंधित नहीं हो तो RTI की धारा 6(3) के तहत संबंधित विभाग कार्यालय को स्थानांतरित कर 5 दिनों में मुझे भी सूचित करें। इस प्रकार करके हम लोग SP के खिलाफ भी RTI लगाकर उनसे जानकारी ले सकते हैं तथा उनके द्वारा कृत कार्रवाई की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर इसमें भ्रष्टाचार का उजागर होता है तो उसके खिलाफ भी आप लोग सक्षम न्यायालय में शिकायत बात दायर भी कर सकते हैं। जय हिंद।